डोमेनिकन रिपब्लिक में छोटे से शहर सान क्रिस्तोबाल से गुजरती निगुआ नदी। यह खूबसूरत भी दिख सकती थी, लेकिन यहाँ चारों ओर कूड़ा ही कूड़ा देखने को मिलता है, जो स्थानीय लोगों की सेहत को भी नुकसान पहुँचा रहा है। डियोनीजियो ब्रिटो इस कूड़े से परेशान हैं। वे सान क्रिस्तोबाल के सबसे गरीब इलाके के निवासी संगठन के अध्यक्ष हैं।
Sufre mucha contaminación por medio de la basura, pero además del río también, de labradores que viven cercanos también reciben la contaminación por vía de que se regulan ratas, las moscas y varias brotes de mosquitos también que produce, todo eso produce eh, muchos microbios, donde tenemos muchos niños que pisan, que andan por aquí.
कूड़े की वजह से यहाँ नदी बुरी तरह दूषित हो चुकी है और स्थानीय लोगों को इससे जूझना पड़ रहा है। चूहे, मक्खी, मच्छर, ये सब अपने साथ बीमारियाँ लेकर आते हैं। यहाँ बच्चे नंगे पैर दौड़ रहे होते हैं और सच तो यह है कि ये देखकर मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख होता है।
Bueno, eh, lamentablemente que de verdad me siento muy afligido.
इनकी मेहनत का ही नतीजा है कि इलाके में अब कुछ बदलाव होने लगा है। डियोनीजियो हमें एक स्थानीय स्कूल दिखाने ले जाते हैं। यहाँ चल रहे प्रोजेक्ट में ये जगह अहम भूमिका निभा रही है।
Cuando tenemos juntos los residuos orgánicos y los residuos inorgánicos, que lo echamos a los ríos, a los vertederos,
शिक्षा इनके प्रोजेक्ट का एक अहम हिस्सा है। Science teacher Juan Pablo Fabian बच्चों को समझा रहे हैं कि जैविक कूड़े को बाकी के कूड़े से अलग करना कितना ज़रूरी होता है। कूड़े को अलग न करने से पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने वाली ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन होता है।
un problema, la producción de residuos.
लंच ब्रेक में क्लास में सीखे गए सिद्धांत को व्यावहारिक रूप से करने का मौका होता है। खाना खाने के बाद बच्चों को बचा खुचा खाना कैंटीन के बाहर रखे कंपोस्ट बिन में डालना होता है। बच्चे यहाँ छोटे स्तर पर जो कर रहे हैं, उसे राष्ट्रीय स्तर तक पहुँचाने का इरादा है। स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण संरक्षण संस्थाओं के साथ मिलकर राजनीतिज्ञ फ्रांसिस्को माटोस एक नए कानून पर काम कर रहे हैं, जिसके जल्द ही पास होने की उम्मीद है। इस कानून के तहत सभी कंपनियों को एक राष्ट्रीय रिसाइकलिंग सिस्टम पर काम करना होगा और साथ ही खुले में बने सभी कूड़ेदान बंद कर दिए जाएँगे।
Esta ley establece descontaminar los puntos que están contaminados.
ये कानून सुनिश्चित करेगा कि जितनी भी जगहें दूषित हो चुकी हैं, उन्हें दोबारा साफ किया जाए।
O sea, imagínense un país sometido a mitigar el daño que ha provocado 300 y pico y puntos de, de, de basura que hoy están contaminados.
आप ज़रा सोचिए, एक ऐसा देश जहाँ 350 दूषित वेस्ट डिस्पोजल साइट्स हैं, उस देश को अपनी सफाई करनी है। हम ये कैसे करेंगे?
¿Cómo desaparecemos eso?
हम इन डंपिंग ग्राउंड्स को कैसे गायब करेंगे?
¿Cómo cerramos esos puntos?
ऐसा सिर्फ एक कानून से ही मुमकिन हो सकता है जो इन साइटों को बंद करवा दे जहां कूड़ा खुले में जलाया जाता है।
Solamente el hecho de que esta ley obliga a cerrar esos puntos de, de quema de basura, eh, de contaminación con basura, eso sería un, un avance Tremendo.
ये बहुत बड़ा कदम होगा।
अब तक देश में सिर्फ़ एक ही आधुनिक रिसाइकलिंग प्लांट है और ये प्लांट भी 2017 में ही खुला है। हर रोज यहाँ करीब एक हज़ार टन कूड़ा लाया जाता है। कूड़ा कंपनी के अनुसार यहाँ आने वाला महज 15 फ़ीसदी कूड़ा ही ऐसा होता है जिसे रिसाइकिल नहीं किया जा सकता। बाकी सबको इंडस्ट्री में इस्तेमाल होने वाले ईंधन में या फिर खेतों में इस्तेमाल होने वाली खाद के रूप में बदल दिया जाता है।
Y em, eh, también es, hace parte de
और सान क्रिस्तोबाल में डियोनीजियो ब्रिटो को नाज है कि नदी के आसपास कुछ इलाका
Sí, todo esto es abril, esto es parte de
Y aquí había un vertedero.
अब साफ़ होने लगा है।
Sí. Esto
आज वो हमें उस जगह पर लाए हैं जहाँ कभी कूड़ा फेंका जाता था।
Aquí se respira un ambiente limpio, un aire claro, eh, no hay contaminaciones, no hay ratas, ni mosquitos, en fin.
अब यहाँ अच्छा माहौल है, हवा साफ है, जमीन दूषित नहीं है, चूहे और मच्छर नहीं हैं और इसे देखकर लोग प्रोत्साहित होते हैं।
Eso lo motiva porque prácticamente ya ellos anterior no tenían la capacidad, no estaban capacitados, eh, no tenían la educación, pero ya sí la tienen, porque el proyecto eh, le dio, se le, se le dio educación a través de nosotros como comunidad, como Junta de Vecinos, se le dio la educación y ellos acudieron al llamado.
पहले उन्हें अंदाजा ही नहीं था, उन्हें कोई जानकारी ही नहीं थी, लेकिन अब उन्हें पता है। प्रोजेक्ट के कारण वे शिक्षित और जागरूक हुए हैं और जो मौका मिला है उन्होंने उसका पूरा फायदा उठाया है।
Es un río muy, muy limpio, este río, como decía allí,
आज नदी का ये हिस्सा इतना साफ़ हो चुका है कि बच्चे यहाँ तैरने आते हैं। नदी एक बार फिर लोगों की खुशी का कारण बनने लगी है।
sí, se vayan porque